बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि Big Block की आइडेंटिफिकेशन और फॉर्म को कैसे फिल करना है सुपरवाइज़र ने। तो सबसे पहले जो सुपरवाइज़र ने फॉर्म फिल करने के लिए यूआरएल एक्सेस करना है जो कि इंटरनेट पर अवेलेबल है, उसका यूआरएल है big B dot P B O S dot G O V dot P K. जब ये यूआरएल आप इंटर करेंगे तो अब यहाँ पे सुपरवाइज़र अपना वो यूज़र आईडी डालेगा जो कि एचआर में उसको असाइन किया गया है। जैसे मैं प्रैक्टिस के तौर पर अभी यहाँ पे ये वाला यूआरएल कॉपी करता हूँ, ठीक है, और एक यूनिफॉर्म पासवर्ड जो कि सुपरवाइज़र के साथ शेयर किया जाएगा वो पासवर्ड यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद लॉगिन के बटन पे क्लिक कर देना है। तो जब लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे big block identification form open होगा। अब जिस ब्लॉक को Big Block का के लिए कंसिडर करना है उसके लिए सुपरवाइज़र यहाँ से ब्लॉक कोड सेलेक्ट करेगा। अब देखिए Census डिस्ट्रिक्ट ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड आएगा। उसके बाद स्ट्रक्चर काउंट यहाँ पे एंटर करेगा supervisor, economic unit count enter करेगा, हाउसेस काउंट करेगा और उसकी वैल्यू यहाँ पे फिल करेगा, कलेक्टिव रेजिडेंस फिल करेगा। कलेक्टिव रेजिडेंस में जितने लोग रह रहे हैं वो फिल करेंगे और फिजिकल नेचर बतानी है ब्लॉक की कि ब्लॉक किस तरीके का है। मैं इस केस में प्लेन एंड स्क्वीज इंटर करता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट अवेलेबिलिटी के बारे में बताना है कि येस और नो, और रिमार्क्स ऑप्शनल है वो आप दे सकते हैं। जब आप सबमिट करेंगे तो ये डाटा आपके पास ये देखें नीचे सबमिट हो जाएगा और ये रिक्वेस्ट इस टाइम इस ब्लॉक के अगेंस्ट आ जाएगी जहाँ पे क्विक काउंट में स्ट्रक्चर, इकोनॉमिक यूनिट्स और हाउसेज आएंगे। कलेक्टिव रेजिडेंस में number of residence, sum of people, physical nature, internet available और इस Big Block. अब इस Big Block में अभी तक नो आ रहा है क्योंकि आगे वेरीफाइड अभी तक पेंडिंग है दोनों सेक्शन से, जीआईएस सेक्शन से भी और एफएस सेक्शन से भी। तो जब ये सुपरवाइजर रिक्वेस्ट पुट करेगा तो उसके बाद ये स्टेटस दोनों पेंडिंग पे होंगे। जो ही जीआईएस और एफएस सेक्शन इनको वेरीफाइड कर देंगे तो ये Big Block बन जाएगा और उसके बाद एचआर में सीडीओ उन ब्लॉक्स के अगेंस्ट एक से ज़्यादा बंदा भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये Big Block identification form तो बिल्कुल सिंपल है, आप किसी भी ब्लॉक कोड के अगेंस्ट ये इंफॉर्मेशन फिल करके सबमिट कर सकते हैं और ये लॉग आउट बटन से आप लॉगिन कर लॉग आउट कर सकते हैं। तो ये इस ट्यूटोरियल में आपको बताया है कि Big Block को आपने कैसे फिल करना है सुपरवाइजर ने। Thank you.